हम प्लेट्स डाल के इस तरह से इसको रेडि कर लिया है अभी हमें इस का मेजरमेंट करना है तो इस तरह से इसको फोल्ड करके रख लेंगे इसकी जो टोटल लेंथ है वो 42 इंच है इसका हम हाफ कर लेंगे तो 21 इंच हमें इसकी लेंथ फॉल्ड करके लेनी है इस तरह से 21 लेना है फाब्रिक को फॉल्ड करने के बाद 21 इंच हमें इसकी लेंथ लेनी है अब हम इसकी विर्थ लेंगे तो हम फाब्रिक को इस तरह से रख लेंगे और 16 इंच हमें इसकी विर्थ लेनी है तो नेक्स्ट हमें टू पट्टियां इस तरह की कट कर लेनी है और हमें side में से stitch लगाएंगे बाद में इसमें तो अभी हमें इसका measurement लेना है तो total length हमारी 42 inch आजाएगी इसका हम half कर लेंगे तो 21 inch हमें इसकी length लेनी है इस तरह से half कर लेंगे और 21 inch हमें इसकी length लेनी है और width ले लेंगे हम 9 inch इसकी तो इस तरह से हमें इन पट्टियों का measurement कर लेना है अब next piece हमें ये वाला लेना है और plate की मदद से हमें round piece cut करना है तो plate को हम fabric के उपर इस तरह से रख लेंगे और इसके round round हमें निशान लगा लेना है इस तरह से अभी हमें इसकी cutting कर लेनी है तो इस तरह से हम इसकी cutting कर लेंगे तो ये cutting हमारी हो गई है ये round piece हमारा ready हो गया है तो ये वाला piece हमने पहले से ready करके रखा हुआ था इसके उपर हमें next ये वाला piece रखके इस पर stitching लगा लेनी है तो इस तरह से हम इसमें round round stitching लगा लेंगे तो इस्टिचिंग लगा के ये पीस हमने रेडी कर लिया हैं अभी हमें नेक्स्ट इन पट्टियों को लेना है और शाइड में हम सीधी इस्टिच लगा लेंगे इस पे अभी हमें नेक्स्ट हमारा जो राउंड पीस है इसको लेना है और इस पट्टि को इस पे हम राउंड राउंड स्टिच लगा लेंगे तो इन दोनों पट्टियों पे भी हमें इस्टिच लगा लेनी है तो अभी हमें इसके ऊपर सीधे सीधे फिर से इस्टिच लगा लेनी है तो इस्टिच लगा के हमने इस तरह से इसको रेडी कर लिया है अभी हम इसको ओपन करेंगे तो यह पीस हमारा रेडी हो गया है इस तरह से तो फ्रेंट्स हमें नेक्स्ट क्या करना है जो पीस हमने रेडी क्या है उसमें हमें रफल वाले पीस को अटेच करना है उससे पहले हमें रफल वाले पीस को साइड में से स्टिच करना है इस तरह से सीधे सीधे हमें साइड में स्टिच लगा लेंगे तो stitch लगा के इसको हमने ready कर लिआ है अभी हमारा जो round piece है उसमें हमें इस रफल को attach करना है तो front side से ही हमें इस रफल को attach करेंगे इस तरह से front side पर हमें ruffle को attach करना है सीधे सीधे झाल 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 तो हमारा रफल वाला जो पीस है उसको आमने इस तरह से फिनिशिंग के साथ अटैच कर लिया है तो अभी हमें नेक्स्ट इस तरह के राउंड पिसिस कट करने हैं या आप किसी भी कार्डबोर्ड की मदद से या फिर इस तरह के ढकन की मदद से भी इस तरह के राउंड पिसिस जो है कट कर सकते हैं अभी हमें इस सुई और धागे की मदद से इस पीस को हम इस्टिच लगाएंगे किनारी किनारी पे हमें इस तरह से इसमें इस्टिच लगा लेनी है तो इस्टिचिंग लगाने के बाद धागे को हमें उपर की साइड खेंच देना है इस तरह से और हमारा प्यारा सा फ्लार्श बनके रेडी हो जाएगा तो इस तरह से सारे फ्लार्श को हमें ready कर लेना है तो इस सारे फ्लार्श हमने बना के ready कर लिए है अभी हमें next हमारा ये वाला piece लेना है और जो फ्लार्श हमने ready किया है उनको हम इसमें attach करेंगे इस जगा पे इस तरह से हमें सारे फ्लार्ष को इसमें अटेच करते जाना है तो सुई और धागे की मदद से हमें इन फ्लार्ष को इसमें अटेच करना है तो इस तरह से फ्लार्ष को हम रखेंगे और सुई और धागे की मदद से इस्टिच लगाते जाएंगे इनमें तो सारे फ्लार्श को हमें इसी तरह से इसमें श्टिच कर लेना है तो फ्रेंट सारे पीसिस को हमने फिनिशिंग के साथ इस पीस में अटेच कर लिया है आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग इसमें आई है अभी हमें इसको try करके देखना है तो चलिए friend try करके देखते हैं तो friends यह हमारा gas cylinder है जो cover हमने बना के ready किया है उसको हम इस पर try कर लेते हैं तो friends फाइनल उका हम देख सकते हैं कितना प्यारा हमारा gas cylinder का cover बना के हमने ready कर लिया है और वेस्ट कपडों को यूस करके कितनी यूसफुल चीज हमने घर में ही क्रेट कर ली है तो फ्रेंट्स आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके जरूर बताईएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक सेर कर दीजिएगा और इसी तरह की वेस्ट मटिरियल पर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा वीडियो के न्यू नॉटिफिकिशन आपको मिलते रहे तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे इसी तरह की वेस्ट मटिरियल को लेके वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग इंजो दूस वीडियो बाबाई फ्रेंड्स